चलिए सोसाइटी में हम एक कदम और बढ़ते हैं। आज हम class eleventh second book understanding society का chapter three environment and society करेंगे। इसमें आपको बहुत सी चीज़ें समझ में आएंगी कि Environment and Society के टॉपिक को एक साथ क्यों उठाया गया है बुक के अंदर। चलिए हम इसको अप्रोच करते हैं। मैंने कुछ चीज़ें यहाँ लिखी हैं, आपको समझ आ जाएंगी थोड़ी देर के ही बाद कि मैंने ऐसा क्यों उठाया। देखिए, जब आप अपने आप को देखते हैं, अपने सराउंडिंग को, इस क्लासरूम को आप ऑब्जर्व करते हैं, तो आप बहुत से आर्टिकल्स यूज़ कर रहे हैं, यानी कि आप बहुत से मटेरियल्स को यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि आप रबर का यूज़ कर रहे हैं, आप वुड का यूज़ कर रहे हैं, आप आयरन, स्टील, बेअंत चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप फाइबर का, कपड़े का इस्तेमाल कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। In majority of the articles की जब आप बात करते हैं, जो आपके डेली यूज़ के आर्टिकल्स हैं, जब आप इनके सोर्सेस को फाइंड आउट करने जाएंगे तो आपको ये समझ आएगा कि इनके सोर्सेज आपको फॉरेस्ट एरियाज़ में मिलेंगे। आप वहाँ से कई तरह के मिनरल्स डिराइव करते हैं माइनिंग की एक्टिविटी से, जैसे कि आप कोयला, आयरन ओर और कई तरह के बाकी मिनरल्स माइनिंग के वाया उन्हीं जंगली क्षेत्रों से लेकर के आते हैं जहाँ पर आदिवासी बसा करते हैं। पेड़ों से ही रबर प्राप्त होती है, पेड़ों से ही आपको फाइबर भी प्राप्त होता है, रंग भी प्राप्त, प्राप्त होते हैं। लाख, लाख में कलर होता है, इंडिगो में कलर होता है, तो आपको रंग भी वहाँ से प्राप्त होते हैं और बहुत सारे खान पान की सामग्रियाँ भी आपको वहीं से प्राप्त होती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये फॉरेस्ट। तो यहाँ पर फॉरेस्ट जो है ये सोर्स है आपके इन सभी आर्टिकल्स का। आप इन्हें यूज़ कर रहे हैं अपने इस रूम में बैठ करके, तो एक तरह से फॉरेस्ट एरियाज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं हमारे लिए। So they are very important resources. So resources. लेकिन ये इतना सरल नहीं था। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यह है कि आप तक ये चीज़ पहुंची और एक प्रोसेस्ड वर्जन में पहुंची, इसके लिए कई इंटरमीडियरीज ने अपना रोल प्ले किया। ओके, जैसे सब, सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट सोर्स रिसोर्सेज की मैपिंग करना, उन रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई करना, उन जंगलों को आइडेंटिफाई करना एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव टास्क है। तो उसको मैप करना, उसका डाटा कलेक्ट करना और इन्वेंट्री मेंटेन करना कि यहाँ पर कौन-कौन से पेड़, कौन सी प्रजातियाँ, कौन से जंगल पाए जाते हैं। तो ये पर्सन, ये इंस्टीट्यूशंस इन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं and those institutions are very very important.
अब मान लीजिए आप लकड़ी लेकर के आए हैं जंगल से, तो सबसे पहले वो लकड़ियों के लिए लॉगर्स ने काम किया होगा, उन्होंने बड़े बड़े लॉग काटे होंगे जंग लकड़ियों के, बड़े बड़े पेड़, और फिर सौ मिल में गए और वहाँ पर उन्हें प्लैंक्स में काटा गया होगा। तो सौ मिल की भी यहाँ पर नीड है, लॉगर्स की भी नीड है यहाँ पर। सौ मिल में जाने के बाद वो बाय रोड किन्हीं प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ तक पहुँचे, वहाँ पर प्रोसेस होने के बाद उन्हें प्लाईज में बदला गया होगा या फिर वुड ब्लॉक्स में बदला गया होगा, और फिर वो किसी टिम्बर मर्चेंट के पास पहुँचे। उस टिम्बर मर्चेंट से आपने लिए और आपने कारपेंटर को अपॉइंट किया और कारपेंटर ने आपको वो दरवाजे, खिड़कियाँ या टेबल बना करके दे दिया। कितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, एक बहुत लंबा सिस्टम ऑफ चेन है। आई बात समझ में? तो बहुत लंबी चेन है, इसमें कई स्टेक होल्डर हैं। कहीं पर प्रोडक्शन है, कहीं पर प्रोसेसिंग है, कहीं पर कहीं पर डिस्ट्रीब्यूशन है और फिर उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन है। तो प्रोडक्शन, प्रोसेस, डिस्ट्रीब्यूशन, बहुत सारी एक्टिविटीज़ कंडक्ट की जाती हैं और ये सभी एक्टिविटीज़ कंडक्ट करने के लिए उन सभी लोगों को इन सोर्सेस को डिराइव करना होता है, यानी कि ये सोर्सेज, इन सोर्सेज से ये मटेरियल इन तक पहुँचे, इसकी व्यवस्था इन्हें करनी होती है। सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पर चीज़ ये है कि ये व्यवस्था करना, इन चीज़ों को अपने तक उपलब्ध कराना और उन्हें जिसके लिए आप एग्जिस्ट कर रहे हैं, चाहे प्रोसेसिंग या प्रोडक्शन या फिर डिस्ट्रीब्यूशन, उन्हें उस फॉर्म में कन्वर्ट करना, ये एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी कहलाती है जब हम रिसोर्स डेवलपमेंट की बात करते हैं। तो resource development is a very very complex process, इसलिए ये ऑल इन ऑल सिस्टम बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाता है और इस पूरे के पूरे कॉम्प्लेक्स सिस्टम का प्रेशर, इसका बर्डन नेचर के ऊपर है, यानी कि उन फॉरेस्ट के ऊपर है, उन नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर है। आप सभी उसी के ऊपर आश्रित हैं। ऐसे में उन फॉरेस्ट को, उस नेचर को, उस साइट को प्रोटेक्ट करना इतना इजी नहीं रहता जितना आप इमेजिन करते हैं, क्योंकि मैंने अभी बताया कि मल्टीपल स्टेक होल्डर पार्टिसिपेंट हैं इस प्रोसेस में। कुछ लोग प्रोसेसर्स हैं, कुछ प्रोड्यूसर्स हैं, कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और फिर कुछ रीडिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और आप कंज्यूमर हैं। एक अच्छी खासी लंबी सप्लाई चेन है और इस सप्लाई चेन को मैनेज करना अपने आप में बहुत कॉम्प्लेक्स काम है। और ऐसे में अगर फॉरेस्ट को कोई नुकसान है, रिसोर्सेज के ऊपर कोई प्रेशर है, तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए इन सभी सप्लाई चेन होल्डर्स के साथ बातचीत होना और सबके प्रोसेसेस में परिवर्तन लाना, ये इतना इजी नहीं होता। This task is very very difficult. इसलिए नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट एक बहुत ही टफ एक्टिविटी है। इतनी बात समझ में आई?
हम क्यों इसको समझना चाहते हैं? हमें नेचुरल रिसोर्स को मैनेज क्यों करना होता है? इसके कई कारण होते हैं। वो कारण अब हम एक एक करके समझेंगे। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि अगर आप सोसाइटी की बात करें तो एक सिंपल सा एस्पेक्ट ये कहा जाता है कि सोसाइटी के ऊपर वहाँ की जो इकोलॉजी है, यानी कि जो नेचर है, उसकी जो व्यवस्था है, उसका बहुत बड़ा प्रभाव है। इकोलॉजी का सोसाइटी पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, ऐसा कहा जाता है। मैंने आपको पीछे के चैप्टर्स में पढ़ाया भी था कि डेजर्ट एरियाज़ की बात करें, मैंने केरला की और लद्दाख की केस स्टडीज़ के वाया आपको ये समझाया था कि कैसे social structures, social institutions, way of interaction और सोशल बिहेवियर, ये सभी चीज़ें बड़े स्तर पर डिपेंड करती हैं कि वहाँ की इकोलॉजी कैसी है। मैंने आपको ये भी बताया था कि कल्चर के विकास में किसी भी क्षेत्र की जो रिसोर्सेज हैं, जो वहाँ का जो वेदर है, जो क्लाइमेटिक सिस्टम है, उसका बड़ा प्रभाव होता है। ये हम डिटेल में पढ़ चुके, इसे मैं दोहराऊंगा नहीं। आज मैं सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर पढ़ाई चीज़ों के नटशेल वर्जन ही यूज़ करूँगा। तो सिंपल एस्पेक्ट यहाँ पर यह है कि इकोलॉजी और सोसाइटी आपस में स्ट्रांगली कनेक्टेड हैं। इकोलॉजी के विषय में सिंपली हम अगर समझें तो क्या है, देखिए कई तरह के आपके सराउंडिंग में जब आप देखेंगे बहुत तरह के फिज़िकल एलिमेंट एग्जिस्ट करते हैं। जैसे कि आप नदियों को ऑब्ज़र्व करते हैं, नदियाँ बहती हैं, झरने बहते हैं, मिट्टी फर्टाइल है या सैंडी है या रॉकी है, वर्षा होती है, पर्वत हैं, पर्वतों का अपना योगदान है, ये सभी के सभी हवा चलती है, वायु है, पवन है, धूप कितनी मिलती है कितनी नहीं, ये सभी के सभी फिज़िकल एस्पेक्ट हैं। लेकिन इन सभी फिज़िकल एस्पेक्ट के साथ साथ बायोलॉजिकल एस्पेक्ट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। किस तरह के पेड़ पौधे हैं, उनका विकास कैसे हो रहा है, उनकी विकास दर कितनी है, वहाँ पर कैसे जीव जंतु हैं, जानवर कैसे हैं, वाइल्डरनेस कैसी है, तो ये सारी चीज़ें भी मैटर करती हैं। इन फिज़िकल और इन बायोलॉजिकल प्रोसेसेस को हम एक साथ जोड़ करके बायोफिज़िकल प्रोसेस कह देते हैं। तो ये बायोफिज़िकल प्रोसेसेस हैं। बायोफिज़िकल प्रोसेसेस का अर्थ यहाँ पर कि ये जो बायोलॉजिकल लाइफ है ये बड़े स्तर पर डिपेंड करती है फिज़िकल कंडीशंस पर।
जो वहाँ पर एग्जिस्ट कर रही फिजिकल कंडीशंस हैं। वहाँ पर वेट कंडीशंस हैं या ड्राई कंडीशंस हैं, वहाँ पर एयर विंड सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहता है या वीक रहता है, वहाँ पर सॉइल फर्टाइल है या नहीं है, बैरन लैंड है, वहाँ पर रिवर्स, वाटरफॉल इस तरह की चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं या वहाँ पर अधिकतर ड्राइनेस रहती है इस वर्जन में, फ्लोइंग वाटर अवेलेबल नहीं रहता, लेक है, पॉन्ड है या फिर वाटरफॉल है, ये भी देखना ज़रूरी है। तो इस तरह की सभी की सभी फिजिकल एलिमेंट नेचर के, ये सभी फिजिकल कंडीशंस बहुत ही सिस्टमेटिक मैनर में बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ को प्रभावित करते हैं और ये बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ भी बदले में इन फिजिकल एलिमेंट्स को प्रभावित करती हैं। ये एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और इसी तरह से बायोफिजिकल प्रोसेसेस का जन्म होता है। जैसे कि सनलाइट है और प्लांट्स हैं। सनलाइट और प्लांट्स दोनों आपस में संबंध रखते हैं। प्लांट्स सनलाइट की हेल्प से ही फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते हैं और अपना भोजन बनाते हैं। फिजिकल कंडीशन यानी कि फिजिकल एलिमेंट और बायोलॉजिकल एलिमेंट दोनों आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं। आई बात समझ में? तो बायोफिजिकल प्रोसेसेस ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो इकोलॉजी की जब हम बात करते हैं तो उसमें हम ये समझते हैं कि इकोलॉजी के तहत ये सभी के सभी बायोफिजिकल प्रोसेसेस यानी कि किस तरह से फिजिकल वर्ल्ड और बायोलॉजिकल वर्ल्ड आपस में इंटरेक्ट कर रहा है, ये एक एस्पेक्ट। और दूसरी तरफ आप जो कि ह्यूमन बीइंग हैं, आपके साथ इनका संबंध क्या है। ये जो बायोफिजिकल वर्ल्ड है, इस बायोफिजिकल वर्ल्ड की इंटरेक्शन ह्यूमन के साथ किस मैनर में हो रही है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इन सब चीज़ों को जब हम कंसिडर करते हैं तो हम किसी क्षेत्र की इकोलॉजी के विषय में बात करते हैं। यदि आप एक हद से अधिक किसी तरह से टेक्निक या अपने प्रोडक्ट्स का यूज़ करना वहाँ पर शुरू कर दें तो भी इकोलॉजी प्रभावित होती है। और इकोलॉजी यदि अपनी प्रक्रियाओं के माध्यम से आपको ख़त्म करना शुरू कर दे या वैनिश करना शुरू कर दे तो भी इकोलॉजी प्रभावित होती है। आई बात समझ में? इकोलॉजिकल प्रोसेसेस में ये दोनों चीज़ें काउंट होती हैं। फिज़िकल वर्ल्ड इंपॉर्टेंट होता है, उस फिज़िकल वर्ल्ड पर डिपेंड करता हुआ बायोलॉजिकल वर्ल्ड इंपॉर्टेंट होता है, और ये बायोलॉजिकल वर्ल्ड और फिज़िकल वर्ल्ड आपस में कैसे इंटरेक्शन कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है, और ये बायोलॉजिकल वर्ल्ड आपस में कैसे इंटरेक्शन कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है। यानी कि वाइल्ड लाइफ और बर्ड्स में, इंसेक्ट्स में, ह्यूमन में किस तरह की इंटरेक्शंस हो रही हैं, ये महत्वपूर्ण है। और इनकी इंटरेक्शंस फिज़िकल वर्ल्ड के साथ कैसी हो रही हैं, ये भी महत्वपूर्ण है। तो आपस में इनके संबंध भी महत्वपूर्ण है और सराउंडिंग फिजिकल कंडीशंस एलिमेंट्स के साथ इसके संबंध भी महत्वपूर्ण होते हैं। इनको सभी को समावेश करके हम इकोलॉजी का जन्म करते हैं। इसे हम इकोलॉजी के सिद्धांत के रूप में समझते हैं। आई बात समझ में? तो जब हम इकोलॉजी की बात करते हैं और इकोलॉजी के साथ सोसाइटी को जोड़ करके देखते हैं तो दोनों में संबंध बनता है, जिसे हम एक एक करके समझेंगे। उदाहरण के तौर पर देखिए, जब हमने ये समझा था कि अगर हम ऐसे क्षेत्र की बात करें जिस क्षेत्र में बहुत अच्छी फर्टिलिटी है, फिज़िकल कंडीशन ऐसी हैं जो हाई फर्टिलिटी को सपोर्ट करती हैं, तो उस क्षेत्र में सोसाइटी भी प्रॉस्पेरस होगी। उस क्षेत्र में सोसाइटी भी प्रॉस्पेरस होगी। यानी कि नेचर ने अच्छी खासी फर्टिलिटी प्रोवाइड कर रखी है और उस फर्टिलिटी की वजह से सरप्लस एग्रीकल्चर है और उस सरप्लस प्रोडक्शन के दम पर सोसाइटी वहाँ पर रहने वाली रिच है, प्रॉस्पेरस है। तो सोसाइटी इकोलॉजी के साथ संबंध रखे हुए है। दूसरी ओर सोसाइटी क्योंकि सरप्लस एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है और सोसाइटी अपनी इस प्रॉस्पेरस स्टेट को कंटिन्यूअस रखना चाहेगी, इसे और ज़्यादा प्रोग्रेस करना चाहेगी, डेवलप करना चाहेगी, वो इसी सरप्लस एग्रीकल्चर के दम से प्राप्त हुई वेल्थ को आधार बना करके नई टेक्नोलॉजी, नए प्रोसेसेस में इन्वेस्ट करेगी, नए तरह की टेक्नोलॉजीज डेवलप होंगी, नए प्रोडक्ट्स डेवलप होंगे, नई मशीन्स, नए टूल्स डेवलप होंगे और इनको अप्लाई करके बड़े स्तर पर नेचर को और प्रभावित किया जाएगा, यानी कि इकोलॉजी और इम्पैक्ट की जाएगी। इस तरह से इकोलॉजी सोसाइटी, सोसाइटी इकोलॉजी को एक दूसरा दूसरा पहले को प्रभावित करता रहता है और इनके आपस में संबंध स्थापित होते हैं। इसी को हमें चैप्टर के तहत अंडरस्टैंड करना है कि डिफरेंट सोशल इंस्टीट्यूशंस कैसे प्रभावित करते हैं इकोलॉजी को। इकोलॉजी कब आपके लिए वरदान का रूप धारण करती है और कब वो डिज़ास्टर का रूप धारण कर लेती है। डिज़ास्टर्स के कारण नेचुरल हैं या मैन मेड हैं, हमें इसको समझना है। वो कितने कॉम्प्लेक्स हो गए हैं कि आज नेचुरल और मैन मेड में फ़र्क करना भी मुश्किल हो रहा है। इन सभी चीज़ों को हमें आज अप्रोच करना है इस लेक्चर के बाद। महत्वपूर्ण एस्पेक्ट यहाँ पर ध्यान देने योग्य जो चीज़ है वो ये है कि सपोज़ कीजिए कि आपने डैम बनाया, आपका पर्पस डैम बनाने से ये था कि आप बेटर वाटर मैनेजमेंट कर लेंगे, लेकिन better water management for what? For agriculture, for tourism, for drinking water availability. तो इरिगेशन एक पर्पस है, टूरिज़्म एक पर्पस है, और आप चाहते हैं कि फ़िश कल्चर वहाँ पर डेवलप हो, फ़िश फार्मिंग डेवलप हो और अर्बन एरियाज़ की वाटर रिक्वायरमेंट फुलफ़िल होती रहे और फ्लड्स ना आए। तो इसकी वजह से आपने, यानी कि सोसाइटी ने कुछ प्रेपरेशंस की, आपने वाटर के फ्लो को ऑब्स्ट्रक्ट किया, रेगुलेट किया, तो डाउन स्ट्रीम अब वो वाटर फ्लो नहीं है, यानी कि रिवर ने अपना चैनल हो सकता है चेंज किया हो, आपने रिवर वाटर डाइवर्ट कर दिया हो, या आपने रिजर्वायर बना करके उसका पानी रोक लिया हो। आपके पास कई तरीके हैं। आप रिवर के फ्लो को डाइवर्ट कर सकते हैं कनाल बना करके, आप रिवर के फ्लो को ऑब्स्ट्रक्ट कर लेते हैं रिजर्वायर्स बना करके। इन सभी तरीक़ों से आप वाटर मैनेजमेंट करते हैं। लेकिन ऐसा हो सकता है ना कि इस वाटर मैनेजमेंट प्रोसेस के तहत आप नेचर में इस तरह के इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं जो कि इर्रिवर्सिबल और इर्रिपेयरेबल हों, क्योंकि डाउनस्ट्रीम अब वो फ्लो नहीं रह पाएगा रिवर में रहने वाली उन लाइफ फॉर्म्स का जो पहले हो पाता था। तो ऐसे में उनकी फर्टिलिटी इम्पैक्ट होगी। हो सकता है वो कई सेफ जोन्स में जा कर के वो मछलियाँ अपने एग ले करती हों, हैचिंग ग्राउंड्स डेवलप होते हों, लेकिन अब वो आपने इम्पैक्ट कर दिए क्योंकि वाटर फ्लो आपने ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया। दूसरी तरफ आपने जब रिवर का रूट चेंज किया तो जिन एरियाज़ में पानी पहुँचने की कोई संभावना नहीं थी वहाँ पर पानी पहुँचा, वहाँ की भूमि तैयार नहीं थी उस जल के लिए, तो उस जल ने उस भूमि को भी विपरीत दिशा में हो सकता है प्रभावित किया हो। तीसरी चीज़, हो सकता है कि जिन क्षेत्रों में पहले पानी जाता था अब उन इलाकों में खेती होने लगी है, तो वहाँ पर भी रिवर के द्वारा जो नेचुरल कुशन्स बनाए जाते थे, यानी कि वो क्रेटर्स, वो सारे खड्डे जहाँ पर रिवर अपना एक्सेस फ्लो मैनेज करके रखती थी, वो सभी के सभी आपने फिल कर दिए और आज आप वहाँ पर फार्मिंग करते हैं। ऐसे में जब भी कभी रिवर में फ्लड की परिस्थिति बनेगी, आप एक्सेस ऑफ वाटर रिलीज़ करेंगे, तो ऐसे में रिवर का वो जो चैनल ओरिजिनल था उसकी एकोमोडेटिंग कैपेसिटी उतनी नहीं रह पाएगी और रिवर फ्लड लेकर के आएगी, तो हो सकता है वो भी ख़राब हो गया हो। तो आप इस टेक्नोलॉजी, इन नए प्रोसेसेस की मदद से वाटर को मैनेज कर रहे हैं ऐसा आप कहते हैं, लेकिन वाटर मैनेजमेंट किसके लिए हो रही है ये बड़ी चीज़।
दूसरी ओर आपने बड़े स्तर पर नेचर को प्रभावित किया, लेकिन आप ये कहते हैं कि आपने नेचर को इसलिए प्रभावित किया क्योंकि नेचर आपको बहुत प्रभावित करती है। नेचर आपको ऐसी कंडीशन में रहने के लिए मजबूर करती है जिस कंडीशन में आपका सर्वाइवल डिफ़िकल्ट है। नदी हर साल बाढ़ लेकर के आती है और हर साल आपको अपने घरों को वहाँ से उठा करके, अपने मवेशियों को, जानवरों को वहाँ से उठा करके ले जाना पड़ता है, जो कि आपकी इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी के लिए ठीक नहीं है। ऐसे में आप ख़ुद को पॉलिटिकली डेवलप नहीं कर पाते, क्योंकि अगर आप किसी जगह पर टिक ही नहीं रहे, आप इकोनॉमिकली सस्टेनेबल है ही नहीं, तो आपका पॉलिटिसाइज, आपकी सोसाइटी का पॉलिटिकली इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट भी वीक पड़ जाता है। ऐसे में आप बेटर रूल रेगुलेशंस नहीं बना पाते, better short term and long term development projects नहीं ले पाते और सोसाइटी ग्रोथ नहीं कर पाती। सोसाइटी की ग्रोथ का यहाँ पर अर्थ यह है कि सोसाइटी अपने लिविंग स्टैंडर्ड को बेटर नहीं कर पाती, अपने जीवन को सुखद नहीं बना पाती, क्योंकि नेचर आपको बाउंड करती है। थोड़ा खोलना। तो ऑलवेज इस तरह का एक कन्फ्लिक्ट आपको नज़र आता है मैन एंड एनवायरनमेंट में। There is a conflict between the man and environment, is a strong conflict. उसी के ऊपर ये चैप्टर है। जब हम इकोलॉजी और सोसाइटी की बात, यानी कि Environment and Society की बात करते हैं, so it is a basically we are talking about the conflict और किस तरह से दोनों एक दूसरे को शेप करते हैं, प्रभावित करते हैं, हम उसी की चर्चा कर रहे हैं आज के चैप्टर में। शुरुआत से अब तक अमूमन ये माना गया कि लंबा समय जो इतिहास में रहा मनुष्य का, उस लंबे समय में प्रभाव इकोलॉजी का, यानी कि एनवायरनमेंट का रहा है मैन के ऊपर, और man time to time adapt करता रहा एनवायरनमेंट के साथ। लेकिन पिछले कुछ समय के दौरान जैसे जैसे मैन ने टेक्नोलॉजिकली प्रोग्रेस की, वैसे वैसे वो नई टेक्निक्स को यूज़ कर रहा है और आज एनवायरनमेंट पे मैन का बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, यानी कि सोसाइटीज़ का बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। इसकी वजह से आज ये चैप्टर महत्वपूर्ण इसलिए हो जाते हैं क्योंकि जब भी नेचर हैवॉक क्रिएट करेगा, जब भी नेचर में कोई डिजास्टर्स आएंगे, जब भी इकोलॉजी आपके द्वारा अनप्लान्ड और अनमैनेज्ड मैनर में की जा रही एक्सप्लॉयटेशंस को रिप्लाई करेगी, तो उसका प्रभाव भी समाज के कुछ वर्गों पर अधिक पड़ेगा बाकी वर्गों के कंपैरेटिवली। समाज के कुछ क्षेत्र, कुछ लोग अधिक प्रभावित होंगे बाकी क्षेत्र और बाकी लोगों के मुकाबले। ऐसे में ये स्टडी करना ज़रूरी हो जाता है कि सोसाइटी एंड एनवायरनमेंट में कितनी हारमोनी है और कितने कन्फ्लिक्ट हैं।
डेवलपमेंट है तो किसके लिए है, क्या कोई प्रिविलेज सोसाइटी है या उन डेवलपमेंट के नाम पर बहुत से लोगों को अनप्रिविलेज्ड किया जा रहा है या एक अंडर प्रिविलेज सोसाइटी को कंटिन्यू रखा जा रहा है। इन सब चीज़ों के ऊपर चर्चा है। ओके, देखिए यहाँ पर हमने कुछ चीज़ें लिखी हैं। सबसे पहले हमने लाइन लिखी है सोशल Environment. सोशल Environment के मामले में हमने क्या लिखा है, नेचुरली दो वर्ड से मिलकर के बना है। Social environment emerge from the interaction between biophysical ecology and human interventions. Okay, human की इंटरवेंशंस, बायोफिजिकल इकोलॉजी। द नेक्स्ट आता है social organisation. The interaction between environment and society is shaped by social organisation. Example, property relations. Different relationships between environment and society also reflect different social values and norms as a knowledge system. नीचे क्वेश्चन है रिस्क सोसाइटीज और उसके नीचे मैंने कुछ चीज़ें लिखी हैं। फिर आता है topic major environmental problems and risk का। चलिए कुछ लाइनों से शुरुआत करते हैं कुछ चीज़ों की। देखिए, जब आप दिल्ली जाते हैं आज की डेट में, तो आप अगर वहाँ पे मेट्रो पकड़ते हैं तो दिल्ली मेट्रो लेकर के आप इंदिरा गांधी नेशनल एयरपोर्ट की तरफ जाइए, मेट्रो से जाइए, तो आपको अधिकतर रास्ते में एक फॉरेस्ट टाइप एरिया मिलता जाएगा। रेलगाड़ी के किनारे आपको ऐसा फील होता रहेगा कि फॉरेस्ट है और आप हैरान हो जाएंगे कि दिल्ली में भी ऐसा एरिया है। ये है दिल्ली में, इसे रिज फॉरेस्ट कहते हैं, रिज फॉरेस्ट कहते हैं। ऐसा पाया जाता है कि अरावली माउंटेन एक समय में उत्तराखंड तक पहुंचता था, लेकिन आज वो वहाँ पर अंडर कवर पहुंचता है, ऐसा कहा जाता है, ज़मीन में मिट्टी के नीचे से नीचे, और उसके कुछ कुछ टुकड़े आज भी दिल्ली में पाए जाते हैं। और उसके बाद जब आप गुड़गांव से होकर के जयपुर जाना चाहेंगे तो फिर तो आपको अरावली दिखना शुरू हो जाएगा। बीच बीच में ब्लॉक्स नज़र आएंगे, एक ब्लॉक फिर ब्रोकन, देन ब्लॉक फिर ब्रोकन, देन ब्लॉक, देन ब्रोकन, फिर कंटिन्यूअस शुरू हो जाएगा थोड़ी दूरी के बाद जाकर। चोखी धानी करके एक कोई जगह आती है, उसके आगे कंटिन्यूअस ही मिलना शुरू हो जाएगा। तो अरावली एक बहुत ही विशाल पर्वत हुआ करता था एक समय में। तो जो बचे खुचे क्षेत्र बचे हैं उन्हें हम रिजेस कहते हैं, जैसे कि रिज और वैली टोपोग्राफी। रिज हम इसी को कहते हैं, किसी पहाड़ के इस, अ, आकृति को हम रिज कह देते हैं। तो रिज फॉरेस्ट पाया जाता है दिल्ली में। ये जो रिज फॉरेस्ट है वहाँ पर जब आप जाएंगे रेलगाड़ी किनारे आप देखेंगे तो आपको किक्कर नज़र आएगी।
कौन से पौधे पेड़ नज़र आएँगे? किक्कर। पंजाब में पहले किक्करें हुआ करती थी, आज बड़े स्तर पर वो किक्करें काट दी गई हैं, तो ये किक्कर आपको वहाँ पर नज़र आएगी। ओके, एक्चुअली में ये विलायती किक्कर है, या फिर आप अगर हिंदी में कहें तो बबूल, तो ये विलायती बबूल है या विलायती किक्कर है। इसका इंग्लिश नाम क्या है? पोरोसोपिस जूलीफ्लोरा। पोरोसोपिस जूलीफ्लोरा। असल में 1915 में ब्रिटिशर्स के द्वारा साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट से ये पौधा ला करके इस रिज फॉरेस्ट क्षेत्र में लगाया गया। पोरोसोपिस जूलीफेला, जूलीफेर फ्लोरा, इसे कहते हैं विलायती किक्कर। ये लगाई गई यहाँ पर और ये तेज़ी से उत्तर भारत में फैल गई, नॉर्थ इंडिया में, और इसने उत्तर भारत को डोमिनेट कर दिया। तो उत्तर भारत में अब आप देखेंगे तो किक्करें बहुत हुआ करती थी। आई बात समझ में? किक्कर बड़े पैमाने पर होती थी। फिर पंजाब में एक समय में सफ़ेदा ला करके लगाया गया, यूकेलिप्टस, किक्करें ख़त्म हो गई। आई बात समझ में? तो ये वहाँ का ओरिजिनल ट्री नहीं है। ये जो किक्कर है उस रिज फॉरेस्ट एरिया का ओरिजिनल ट्री नहीं है। ठीक इसी तरह से अगर आप उत्तराखंड जाते हैं, वहाँ पर आपको जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क मिलेगा। अगर आप जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में जाते हैं, वहाँ पर आपको एक ख़ास तरह की हरे रंग की घास दिखेगी पूरे के पूरे फॉरेस्ट एरिया में। एक ज़बरदस्त सीनिक व्यू आपको प्रोवाइड करती है वाइल्डरनेस का, कि कितनी वाइल्डरनेस है यहाँ पर। वो जो घास है उसका नाम है चौर। उसको हम क्या कहते हैं? चौर। ये जो चौर है ये एक्चुअली में यहाँ की ओरिजिनल ग्रास नहीं है, इसे मेडो कहते हैं। ये मेडो बड़ी बड़ी ग्रास रहती है, ये ओरिजिनल नहीं है। यहाँ जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, एक ज़माने पर यहाँ पर बहुत ही हरे भरे गांव बसा करते थे। उन गांवों को हटा करके यहाँ पर आज के समय में जो आपको नेशनल पार्क मिल रही है, ये एटमॉस्फेयर क्रिएट किया गया और यहाँ पर नेशनल पार्क यानी कि फॉरेस्ट जैसा एटमॉस्फेयर सेटल किया गया, गांव वहाँ से हटाए गए। तो देखिए, दिल्ली के रिज फॉरेस्ट में हमें पोरोसोपिस जूलीफ्लोरा मिलता है, विलायती किक्कर, जो कि शायद वहाँ की ओरिजिनल ट्री है ही नहीं। दूसरी तरफ हमें चौर मिलती है उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में, जो कि वहाँ पर ओरिजिनली थी नहीं। एक समय में उन क्षेत्र में अच्छा खासा एग्रीकल्चर होता था, यानी कि उस नेशनल पार्क में एग्रीकल्चर होता था, लेकिन फिर वहाँ से गांव विस्थापित किए गए और आज वहाँ पर हमें ये मिलती है।
ऐसे और भी क्षेत्र हैं जहाँ जहाँ पर भी ब्रिटिशर्स का पैर पड़ा, चाहे आप हिमाचल की बात कर लें या उत्तराखंड के या फिर जम्मू कश्मीर के क्षेत्रों की बात कर लें, ओरिजिनल फॉरेस्ट रिप्लेस कर दिए गए उन वुड के साथ, उन टिम्बर के साथ या उन ट्रीज़ के साथ जिनकी उन्हें ज़रूरत थी फ्यूल पर्पसेस से या फिर रेलगाड़ी के जो स्लीपर्स हैं, यानी कि रेल की दो पटरियों को जोड़े रखने के लिए जो लकड़ियां हैं उनके लिए। उन्होंने बड़ी तेज़ी से मध्य प्रदेश के क्षेत्रों के जंगलों को बदल दिया, उत्तराखंड, हिमाचल, जम्मू कश्मीर इन क्षेत्र के जंगलों को बदल दिया। सो ओरिजिनल फॉरेस्ट को उन्होंने अपनी इच्छा मुताबिक जो उन्हें वुड चाहिए थी उस नस्ल के पेड़ों से बदल डाला और इस तरह से बड़े स्तर पर इम्पैक्ट किया गया इकोलॉजी के और Environment को। ओके, बड़े स्तर पर इकोलॉजी को, क्योंकि फिजिकल कंडीशंस मैंने आपको अभी बताया कि अगर आप डेजर्ट की बात करें तो वहाँ पर रेत है, ये एक कारण है कि वहाँ पर खेती नहीं हो पाती है, क्योंकि वहाँ पर रेत है, वहाँ पर वो गुण सभी नहीं है जो मिट्टी के रूप में होते हैं, वहाँ पर नहीं है। लेकिन अगर वहाँ पर आप पानी पहुँचा दें तो ऐसा माना जाता है कि अगर हम मॉइस्चर पहुँचा दें फिर भी उसमें फर्टिलिटी है, पानी पहुँचा दें तो रेत आपको मिट्टी का काम दे देगी। लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि जो भी वहाँ पर फसलें होंगी या जो भी वहाँ पर पेड़ पौधे होते हैं, उनकी पत्तियाँ जब टूट करके नीचे गिरती हैं, वो डिकम्पोज होती हैं, इससे लीफ लिटर क्रिएट होता है। ये जो सारा का सारा लीफ लिटर कंटेंट है, ये सारी की सारी लिटर डिकम्पोज होकर के ह्यूमस का कंटेंट क्रिएट करती हैं और ह्यूमस कंटेंट किसी भी सॉइल को सॉइल बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसे में ये बायोलॉजिकल एलिमेंट जो थे, इन्होंने फिज़िकल एलिमेंट को ट्रांसफॉर्म किया, लेकिन उस क्षेत्र की फिज़िकल एलिमेंट डिपेंड कर रहे हैं कि वहाँ पर किस तरह की बायोलॉजिकल फॉर्म्स हैं, कौन से पेड़ पौधे हैं, वहाँ पर खेती होती है या वहाँ पर वाइल्ड मेडोज़ उगाई जा रही हैं। ये दोनों चीज़ों में जब परिवर्तन आ जाएगा तो वहाँ की सॉइल, वहाँ के कैरेक्टर ऑफ सॉइल में भी परिवर्तन आ जाएगा, फिजिकल एलिमेंट में भी चेंज आ जाएगा। ये बड़ी चीज़ है। वहाँ पर झरने, नदियाँ, इनके पानी को हार्वेस्ट करने का, हार्नेस करने के तरीके में भी परिवर्तन आ जाएगा। तो इस तरह से जो सोसाइटी है, वो सोसाइटी ने अपने पर्पसेस सर्व करने के लिए वुड उस चॉइस की लगाई जो उनके नए कैपिटलिस्ट मोड को सर्व करती थी। उस कैपिटलिस्ट मोड के लिए उनको रेलगाड़ियों की आवश्यकता थी।
उनको रेलगाड़ी के कैबिन बनाने थे, उसके लिए उन्हें खास तरह की लकड़ियों की ज़रूरत थी। उन्हें बड़े स्तर पर रेलगाड़ी स्लीपर बनाने के लिए साल के पेड़ चाहिए थे, उन्हें टीक के पेड़ चाहिए थे, इस तरह के पेड़ों की ज़रूरत थी। उन्हें चीर चील के पेड़ों की भी ज़रूरत थी और उन्हें देवदार के पेड़ भी चाहिए थे। आज आप खजियार जाते हैं, आपको बेअंत पैमाने पर देवदार दिखता है। वो देवदार एक्चुअली में ओरिजिनल फॉरेस्ट नहीं है। ओरिजिनली यहाँ पर कभी चीर और चील पाया जाता था, जिसे हटा करके वहाँ पर देवदार के वृक्ष लगाए गए। आई बात समझ में? तो देवदार के पेड़ जगह जगह पर आपको देखने को मिलेंगे। तो उस समय के जो ब्रिटिश कैपिटलिस्ट सिस्टम में जिस तरह की वुड, जिस तरह के फॉरेस्ट, जिस तरह की एग्रीकल्चर लैंड रिक्वायर्ड थे, उन्होंने उन चीज़ों को प्रमोट किया। यानी कि उस समय की सोसाइटी कैपिटलिस्ट सोसाइटी थी, उसकी जो रिक्वायरमेंट्स थी उसके आधार पर उन्होंने वैसा ही system of biological world promote किया, जिससे फिजिकल एलिमेंट्स भी प्रभावित हुए। तो बायोफिजिकल प्रोसेसेस इम्पैक्ट हुए ऑफ द नेचर, यानी कि इकोलॉजी इम्पैक्ट हुई। आई बात समझ में? यानी कि सोसाइटी में दम था इकोलॉजी को इस मैनर में इम्पैक्ट करने का। लेकिन यहाँ पर सोसाइटी में दम था इकोलॉजी को इम्पैक्ट करने की लाइन को यहाँ से महत्वपूर्ण मैनर में समझें कि सोशल ऑर्गेनाइजेशंस में दम था, सोशल ऑर्गेनाइजेशन में दम था एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट करने की। मैंने ये शब्द सोशल ऑर्गेनाइजेशन क्यों यूज़ किया, अब मैं इसको जस्टिफाई करता हूँ। अब हम इसको समझते हैं, ध्यान से समझिए। देखिए, हम कुछ तरह की केस स्टडीज़ को, कुछ कहानियों को अब यहाँ पर समझेंगे। देखिए, आज हम जिस सोसाइटी में जी रहे हैं वो रिस्क सोसाइटी है। Risk society, what do you mean by the risk society? Risk society का अर्थ होता है आप उन टेक्नोलॉजीज़ और उन प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं जिस पर आपकी अभी पूरी पकड़ नहीं है। आप उन आप उन टेक्नोलॉजीज़ और उन प्रोडक्ट्स को, मैंने टेक्नोलॉजी कहा था ना पहले, सोसाइटी से नहीं कह दिया था, को यूज़ कर रहे हैं जिस पर आपकी पूरी पकड़ अभी नहीं है, फुली ग्रेस्प नहीं है, ठीक है। इसलिए दुर्घटनाएँ हो सकती हैं, तो दुर्घटनाएँ हो जाती हैं, जैसे कि चेरनोबिल में हुआ न्यूक्लियर एक्सीडेंट, जैसे कि भोपाल में हुई गैस ट्रेजेडी। इस तरह की घटनाएँ होने से यह स्थापित होता है कि आप ऐसी टेक्नोलॉजी और ऐसे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं जिन पर कि आपकी पूरी पकड़ अभी नहीं है, तो इससे डिज़ास्टर्स आते हैं और इससे जीवन प्रभावित होता है, इससे इकोलॉजी भी प्रभावित होती है। उदाहरण के रूप में हम कुछ चीज़ों को समझते हैं, जैसे हम भोपाल गैस ट्रेजेडी के इवेंट की बात करते हैं। भोपाल गैस ट्रेजेडी 3 दिसंबर 1984 की रात को हुई। ऐसा माना जाता है कि एक जो गैस है that is methyl Isocyanate M I C methyl isocyanate नाम की गैस जो है वो रिलीज़ हो गई। कहानी क्या थी पूरी की पूरी? देखिए, ये एक कारखाना था। 1977 में पूरे के पूरे भोपाल ने इस कारखाने को वेलकम किया, इस फैक्ट्री को वेलकम किया। इस फैक्ट्री का मेन काम पेस्टिसाइड्स बनाना था। पेस्टिसाइड्स नहीं, फर्टिलाइज़र्स देना। और उस ज़माने में इसकी आवश्यकता भी बहुत थी, क्योंकि 1967 में ग्रीन रेवोल्यूशन आया था और उसके बाद ये बहुत ज़रूरी था कि खेतों में synthetic fertilisers, chemical fertilisers use किए जाएं ताकि उपजाऊ क्षमता बढ़ सके खेतों की, ताकि हाई यील्ड अचीव की जा सके, हाई यील्डिंग वैरायटीज़ को सपोर्ट करने के लिए। तो 1977 में समूचे भोपाल ने, पूरे देश ने इसका स्वागत किया। क्या कारण रहा होगा? मल्टीपल रीजंस माने गए इसके। जैसे सबसे पहला रीज़न ये माना गया कि भोपाल के लोगों को जॉब मिलेगी, भोपाल के लिए money as a revenue generate होगा, देश के स्तर पर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स जो हैं वो सेव होंगे, क्योंकि हमें बड़े स्तर पर फर्टिलाइज़र्स इंपोर्ट करने पड़ते थे और फर्टिलाइज़र्स को इंपोर्ट करने के लिए हमें काफ़ी बड़े पैमाने पर डॉलर्स खर्च करने पड़ते थे, यानी कि अपने रुपए दे करके डॉलर लेने पड़ते हैं ना, तो हमारे पास जो डॉलर्स का रिज़र्व है वो खर्च हो जाता था, क्योंकि विदेशों से फर्टिलाइज़र्स आएंगे तो वो डॉलर में ही आएंगे। तो अगर अब हमारे देश में ही वो फर्टिलाइज़र्स बनेंगे तो इसका सीधा सीधा नतीजा ये निकल करके आएगा कि आपको कम इंपोर्ट करना पड़ेगा, जिसकी वजह से कम डॉलर खर्च होंगे, तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स प्रोटेक्ट होंगे आपके। देश को ज़रूरी था फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स को प्रोटेक्ट करना, उस क्षेत्र के लिए जॉब महत्वपूर्ण थी, मनी एज ए रेवेन्यू महत्वपूर्ण थी। तो इन सब कारणों से सभी ने स्वागत किया। हालांकि ये प्लांट पहले दिन से ही समस्याएं दे रहा था, इसमें छोटे छोटे इवेंट्स गैस लीक के होते रहते थे।